वर्निवे सरमनिय दर्षनम् मन्दहा सरुचिराननाम भुजम् पूजितं सुरनरोत्तमेरमुदा धर्मनन्दनमहं विचेंतये ओ मवतारिने स्वामिनारायनाय नमो नमह श्री सहजानन्दाय नीलकंधाय च नमो नमह श्री गुरु चर्ण कमले भ्यो नमो नमह बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी श्री हरी कृष्ण महराजनी जै बदा भक्तों ने जै श्री स्वामिनारायन अपने सांबलिये छिये हरी चरित्रामरुत सागर एमा माता भक्तीने बाल प्रभु गंश्याम महराज धर्मनु निरुपण करी धर्मनों महिमा समझावे छे सवारनी कथामा तमे घंश्याम काका बौसरस मन्तवी याद राखो छो सांजनु पने थोड़ु थोड़ु याद राख जो धर्मनु पालन करे छे एवो सामान्य कूलनों मनुष्य एनो पन महिमा एटलों मोटो छे कि देवतावपण एनी पुजा करवानी इच्छा राखे छे मोटा मोटा देवपण एनी प्रसंसा करे छे स्वामिनरन हरे स्वामिनरन हरे ब्रह्मा आदी जेतला इस्वरों छे ते अत्यंत समर्थ गणाई छे छतापण तेवों क्यारेक जो धर्मती पड़ी जाए तो तेवों मोटा कहवाता होई तो पन अलप एवा सर्वे मनुष्यो माटे ते ब्रह्मा दिक देवों निंदा करवाने योग्य बनी जाए छे माटे धर्मने लिधेज मोटाई छे आवी धर्मनी रीत अने तेनु गवरव छे तेने समझी विचारी ने जेटला धर्मदेवना आसरीत छे ते बधा धर्मनु निरंतन पालन करे छे केवी सरस्वात छे ब्रह्मा दिक जेवा मोटा देवों छे पण जो धर्म भ्रष्ट थाई छे तो ये निंदाने पात्र बने छे अने उतरतामा उतरता कुलनो व्यक्ती छे पण धर्मनीष्ठ छे तो देवतावने पण वंदन करवा योग्या पूजा करवा योग्या अने प्रसंसा करवा योग्या बने छे श्रीजी महराज नो आ सिध्धांद एक जग्याए नई अनेक जग्याए वारम वार देखाई छे आम तो सनातन हिंदू संस्कुरुति नो आज आधार छे मनुष्यनो महिमा धर्मने लिधे छे मनुष्यनो महिमा एना कार्यने लिधे छे मनुष्यनो महिमा एना सत कर्मने लिधे छे एने केवा केवा कर्मो कर्या छे एना थी एनो महिमा अंकाई छे एनू कूल केवू छे एनू कुटुम्ब केवू छे एनो महिमा न थी पण आपने जडता ने पकड़ी लिधी केवी जडता के ब्राम्मन ने त्या जन में एटले ब्राम्मन च्छे पछे एना गम्मे तेवा आचार विचार होई छता पणे ब्राम्मन च्छे उतरतामा उतरता कुलनो च्छे पण इनो धर्म जो सारो छे, धर्मनु आचरण करे छे, पालन करे छे, तो मोटा-मोटा देवोपणे ने वंदन करे छे गईकाले आपने वाद साम्भली, महराजनी सभामा गोविंद भंगी, भंगी एकले ए समय माईनो पडचायो पन कोई अडे नई, आवी उतरती गनाती ना मानसो, पन कंठी पेरी, सत्संगी थया, एना जीवन केवा थया, ब्राम्मनों करता पन चड़ियाता एना जीवन थया कुत्रा पकडवानू काम करनार मानस, वागरी गनाती नो मानस, यहनी चाप केवी होई, यहना घर केवा होई पन आजे आपने यहने याद करिये चीनू कारण, आजे अमेरिका जिवा देशमा आवा सारा संतोना मुखे, आपने कथावार्तामा आवा भक्तोने संभारी, आपने यहाथी प्रेर्णा मेलव यह ची यहनू कारण यह छे, के ना जीवन यह सतकर्म थी एवा दीपी उठ्या, के आजे पने ना सतकर्म नो प्रकास चारे बाजू फेलाई चे, कूलनू अभिमान, धननू अभिमान, रूपुनू अभिमान, गुणूनू अभिमान, मानस करे चे, एक खरेखर साचू न थी, इतला माते कोई बहुस सरस्कईू छे, के डाया मानसे, ओछू बोलवू अने जाजू करवू जोई, बोलवानू अचू अने करवानू जाजू, अन्तियतों मानस करता मानसनू कर्म, एनू कारियज बोले चे, एनू महिमा गाये चे, केतली सरस्चेली टकोर करी, आवी रिते धर्मनू गौरवू चे, एटले के धर्मनी मोटाई छे, आवी रिते धर्मनी मोटाई समझीने, धर्म देवना आसरीत, एटले के धर्मकुलना आसरीत, उद्धव संपरदैना आसरीत तमाम भकतोये धर्मनू पालन करू, अधरंद स्वमिना मूल सब्दों जूँँआ, तेसे रित जानी धर्म जोता के, बढ़ता अती देख करही वाके, धर्मकु आसरीत, जन जोजेत ने, धर्मकु निरंतर, रखत तेत ने, आविरिते धर्मनी मोटाई जहानी, यहनु गौरव समझी, जे धर्मदेवना आसरीत छे, तेने धर्मनू निरंतर पालन करू, धर्मकु निरंतर रखत तितने, निरंतर धर्मने साथे राखो, येतला माते शिक्षापत्रि मां महराजे त्यां सुधी कहिव धर्मनू काम तदकाल करवु विहवारनू काम विचारीने करवु विहवार नुटले पईसा सम्मंधी, बिजनेस सम्मंधी अने आजे आपने उल्टु करिये छिए व्यावार नू काम होई, व्यापार नू काम होई, बिजनेस नू काम होई, तो मानस तरत करे अने इनी सामे धर्मनू काम होई तो मंदिरे जवानू होई तो विचार ये चालो सनिवारे जसु नवरा छिये तो एम विचार ना एक चालो भया आजे आपने पोची जईए तामें सहजो जो धर्म मां मानस एतलो बदो ढीलो छे एतलो बदो गाफल छे जेरे पैसानी बाबत मां व्यापारनी बाबत मां बोव उंडान थी जो मानस पासे थोडो टाइम छे एक नोकरी तो सारी चाले छे औने बीजी सारी नोकरी मले तो चालो करे के नहीं खंच्यम कागा पाच दिवस नोकरी करे छे फूल टाइम औने बहु सारी ओफर आवे औने सनीवार ने रविवार चार-चार कल्लाक करवानी होई तो चालो करे के ना करे अनुभोवनी वाद करेशे न कागा पणेनी जिग्याए एकादसी आवे अने घरे थोड़ो समय एड़्जेस करीन चालवाजी एकादसी छे मंदीरे जहिए तुन करीए आपने त्या आवे छे रिबगतो धन्यवाद आपवा जोईए पड़ ए साचो विचार छे काले में वाद करी तिने बेगू करेलू धन ए सांती आपनारू नथी असांती उपजावनारू छे धन आवे येने आपने साचवू पड़ से येनू ध्यान राखवू पड़ से येनी रक्षा करवी पड़ से ज्यारे धर्म एवी वस्तू छे धर्म आपनु ध्यान राख से आपने ध्यान नी राखवो पड़े धन ने आपने साचवू पड़ से पन जीवन मा जो धर्म हसे तो धर्म आपनने साचव से के विरिते साचावसे कोई मोटा रोग थी धर्म आपनने बचावसे कोई मोटी उपाधी थी धर्म आपनने बचावसे कोई विए आसुरी सकती थी धर्म आपनने बचावसे एतला माटे तो स्रीजी महरा सिक्षा पत्री मा एम कहे छे धर्म छे सुखनू मूल छे महाराज धर्म उपर एकलो बदो भार मुग्यों छे हाँ महाराज नुँ एव नाम छे भक्तिनु पोषण करना रा जनमंगल स्तोत्र मा अपड़े महाराज नुँ एव सम्भोधन करिये छे पन स्रीजी महाराज धर्म ने गोण कोई जिग्याई नसी करियो महाराज ना महिमानी वातो करी ने अथवा महाराज नी कोईक लिला कोईक चरित्र एकाद प्रसंग येने लई ने घणा लोको धर्मने गोण करवा वातो करे छे पन आखे आखु चरित्र आखे आखे लिला आखे आखो प्रसंग जो वाचवामा आवे तो एटली वस्तु चोकस छे, स्रीजी महराज एक भक्तिने औने धर्मने सर्खाच चलाएवा छे, एक साथेज राख्या छे, हाँ महराजनो मत स्पष्ट छे, कि भक्ति एकांतिकी हो यनाथी कल्यान थाई छे, पन तुरंत महराज बोल से भक्ति केवी धर्म, ग्नान औने वह दिराग्य सहीत, एतले वचनामृत्मा महराज एम कहे, कि देश कालादिक ज्यारे विश्म थाई छे, त्यारे जो धर्म आदी अंग द्रढ न होई, तो भक्ति उपर भई छे, ए भक्ति माथी पतन थवानी सक्केता वधी जाई छे, आजे लगभग तमें जोओ, चारे बाजू, तो कल्यूग माँ वधारे माँ वधारे, वधारे माँ वधारे, नुक्सान थयो एतो धर्मने, आजे चार मानस नो एटलो बदो खलास थतो जाई छे, एटलो बदो खलास, धर्मनू लेवल एटलो बदो डाउन थतो जाई छे, आपड़े तो भग्य साली छे, आ लायू कथा सांबलनारा भग्तोने दन्यवाद आपवा पड़े, में वाद करी ने, गुरुजी पासे ओहायो ना कोलंबस ना राकेश भग्तोने वाद करी, क्यों लायू कथा सांबलो तो थयो, पची एकादसी चालू करी, डुंगली लशन में छोड़िया, पची में कंठी पेरी, पची में सत्संग सूचे समझतो थयो, आने कोई ना जीवन मा कदाज कोई व्यसन होई, कुटे होई, तो छोड़वा प्रेत्न करवो जोई, दर्म सहित नी थोड़ी भग्ती पण महान फळने आपनारी छे, दर्म विनानी जाजी भग्ती पण अती अलप फळने आपनारी छे, कथा सांबलिये छे, पण ये कथा ने जो जीवन मा उतारी सु नई, तो ये कथा काम नथी लागवानी, मनुष्यनू मुल्य येनी बुद्धी करता येनी सुद्धी येना उपर आधारीत छे, मानस केटलो सारो कदा जगत मा एनी चातूरी, एनी होस्यारी काम करती होई, पण भगवान ने त्या, खरे-खरा जगत मा पण अंतीम फेशलो, एनी चाला की चातूरी उपर नई, एनी चारित्रे उपर थतो होई जे, जेनु चारित्रे सारो छे, जेना जिवन मा सारी सुद्धी छे, एवा मानसोनी कदाज ओछी बुद्धी होई, जता पन जगत मा एवा पुरुसो महा पुरुस तरीके पंकाई गया छे, एवा केतला दाखला होचे, महारज केवी केवी नानी नानी बाबत मा एक बैनाना प्रसंगों आपणे जोहिये, आपने क्याल आवे, धर्मवान व्यक्तिनों महिमा केटलों मोटों छे धर्मनी वात आवे एटले ब्रह्मचरिय धर्म धर्मनी वात आवे एटले सहज पूरुष नो स्त्री तरफ स्त्री नो पूरुष तरफ नो जे डालों छे मर्यादा तोडी ने सास्तर नी मर्यादा तोडी ने आजे स्त्री पूर्सों आकर्षन वधी रया छे एना कपड़ाओ आ गाम मा जेठा मेर नामना सत्संगी भग्त खुब सझ्जन अती धार्मीक निलकंठ वर्णी विच्रन करता करता आ मढड़ा नामनु गाम ए गाम्मा पधारे जेठा मेरने त्या सामेचाली ने आवे पती अने पत्नी अती धर्मवान बन्य जनाय आतित्य कर्यू प्रभुनी खुब सारी सेवा करी रात्रे निलकंठ वर्णी सुता छे पती पत्नी यवू सामलेलू कि साधुमा भगवाननों निवास होई छे साधुने भगवाननी जेम पूजे माने साधु संथ आवे चरण चमपी करे निलकंठ वर्णी चरण चमपी करवानी ना पाडी बालुडा प्रभु छे एना सरीरनों एटलू बदो आकर्शन तेज छे पती पत्नी ना मनमा एम थाई छे का आपड़े सान्तो घणा जोया साधुओ घणा जोया पन आवा न थी जोया रात्रे निलकंठ वर्णी सुता छे पती पत्नी जाग्या छे निलकंठ वर्णी नी प्रदक्षिना करे छे निलकंठ वर्णी ना चरणार विंद मा नजर जाई छे चरणार विंद मा नजर करतानी साथे सोल चिन्धना दर्षन थया एतले मनमा अती भाव थयो कि आवी रितना चिन्ध जेना चरणामा होई ये निश्चित भगवा नज होई एतले आख माथी दर्दर आसु पड़े पती पतनी बेठा बेठा महराज सुता छे चरणार विंद ना आवाज चिन्धना दर्षन करे छे ए समय मा अकास माथी तेजना गोडाव उतरवा लाग्या एना घर मा ई तेजना गोडाव मा प्रकास ना मध्ये चार मोठावाडा ब महराज नी स्तुती करे छे पती पतनी मनुष्य देहनी आखे थी आवी अलोकि घटना ने निहाले छे थोड़ी वार थाई ए देवतावो जे भगवानने वंदन करता हाता भगवानने हाथ जोडता हाता एज देवो ए आप पती अने पतनी जेठा मेर अने पतनी ने पन हाथ जोड़िया एने पन मस्तक नमायवू पगे लागया त्यारे आ जेठा मेरने अती आश्चरिय थोई अलंकार वस्त्र जोईनेक तमें स्वर्गना देवतावो छो अमारा जवा तुछ अने पामर जीवने तमें हात जोडो पगे लागो क्यम सोभे अने त्यारे स्वर्गना देवो ये मोटा मोटा देवतावो ये वाद करी छे आपना सास्त्रों मा लखानी छे देवो एम कहे छे कि तमारा पुण्यना प्रता पे आ निलकंड आ ब्रह्मचारी जे सुता छेने इस्वयम परब्रह्म छे जेना दर्शन देवो ने पन दुरलब छे ए परमात्मा सामे चाली ने तमारा पुण्यना प्रता पे तमारा घरना अंगने आयवा छे माटे भगवान ने तुमे वंदन करिये छे भगवान तो वंदन करवाने योग्य छे पन तमारा सतकर्म पने वासारा छे कि तमारा सतकर्मना प्रतापे भगवान आयवा छे माटे तमे पन वंदन करवाने योग्य छो बन्य नित्यों अमेवा सुंकाम कर्या त्यारे देवये कईू तमें पतिने पत्नी संसार मा रया छो ग्रहस्थास्रमी जीवन छे चता ग्रहस्थास्रमी जीवन मा तमें ब्रह्मचर्य पालो छो एक जन्मती नई पाचला सो जन्मती तमें बन्य जना पति पत्नी तरीके भेगा थाओ छो अने आखी दुनियानु जे आकर्षन सहज छे जे माया माथी जगतनों कोई सामान्य जीव बची नथी सकतो ए माया माथी तमें बची गया छो तमें बन्ये सो जन्मती निर्धार करो छे कि आपने ब्रह्मचरिय पालवू छे एका बिजाना धर्मनी रक्षा करवी छे एका बिजाना धर्मना बले आपने भगवाननी भक्ती करवी छे आवी रिते तमें सो जन्मती ब्रह्मचरिय पालो छो ए ब्रह्मचरिय ना प्रतापे आजे भगवान स्वयम तमने दर्षन आपवाने माटे तमारा घर ना आंगणे आयवा छे माटे भगवान तो वंदन करवाने योग्य छे पना भगवानना दर्षन आ भगवाननी प्राप्ती तमारा सतकर्मना प्रतापे तमारा धर्मना आचरनना प्रतापे थही छे माटे तमे पन वंदन करवाने योग्य छो भगवान जेवा भगवान पन काले आपने वाद साम्बळी अती ने वारम वार स्रिजी महराजिम कहता धर्मवाडा भक्त साथे अमारे हेत थाई जे धर्म हीन जीव साथे अमने हेत थतु न थी संतोय बई सरस्कोए वाद करी छे कोई संतो ये बहु सरस्वात करी छे के सरीर माँ टेमपरेचर केटलू छे ने ये जोहू होई तो ने एक सामान्य मेथेमेटिक्स छे के थर्मोमीटर जोई है थर्मोमीटर मुको एटले खबर पड़े टेमपरेचर केटलू छे ताव केटलो छे ख्यारावे ने ये वीज रिते भक्ती केटली छे साची भक्ती केटली छे ये तपास्वा माटे भक्ती एटले प्रेम साचो प्रेम केटलो छे इ तपास्वा माटे भगवान मा साचो भाव केटलो छे ए तपास्वा माटे बहु सरस्कोई वात लखी छे सरीर ना टेंपरेचर ने मापवा माटे धर्मोमीटर जेम काम लागे छे येम आपना रदैमा भगवान प्रत्यनी भक्ती केकली छे मापवा माटे धर्मो मेटर काम लागे छे वचना मुर्तमा महराज येम बोलिया के जेने भगवान ने विशे प्रेम होई ये भगवाननी मर्जीने लोपी जन सके पछी महराजे गोपी कावनु द्रष्टान तैपू व्रजनी गोपांग नावये नक्की करिव हतू के कृष्णना रथनी आडे सुई जसू आपड़ा देहने पाडी देशू पन कृष्णने आपने मथूरा सुधी नथी जवा देवा पन कृष्णनी आखमा जोयू कृष्णनी नजरमा नजर नाखी खबर पड़ी कृष्णनी इच्चा छे कि गोपांग नावतमे हटी जाओ मारा मार्ग माथी मारे मथूरा जवू छे मने जवादो एक वार तमने मलवा पाच्चो जरूर आविस भगवाननी मरजी जानी साचो प्रेम गोपी काओने हतो भगवान विना एक ख़न पन कदा चेम कई सकाई के पाणी विना माचलू जिवी सके पन गोपी कृष्ण विना न जिवी सके आवो लगाव थयो चे अतलो प्रेम थयो चे छता पणे गोपी काओ भगवान स्री कृष्ण नी मरजी लोपी न सके प्रेम ना बे स्वभाव बहु जानवा जेवा चे प्रेम एटले भक्ती प्रेमना बे स्वभाव एक प्रेम नो स्वभाव एवो चे जे सरुवात नो प्रेम होई देखाडवा माटेनो प्रेम होई एनो स्वभाव एवो चे ये हम्मेसा आगना तोड़े प्रेम छेने वेवलोबोव होई प्रेम छेने नियमने तोड़वामा बौव काम करतो होई कोई पन दिसामा प्रेम जयरे वधी जाए छेने तेरे बद्धी मरियादावो बद्धा नीमो तोड़ीद नाखे छे सत्संगमा पं गणिवा इवा दाखला महराजना समयमा बन्याँचे श्रिजी महराज गांफ गांभ मा आएवा पोव नानी वाद छे समझ वाजेवी अवल बाई नामना स्त्री भक्त हता यह ने खुब महराजने प्रारतना करी महाराज मारा घरे पधारो महारा आतनो थाल तमे जमो स्रीजी महाराज अवल बाईना घरे आयवा पड़ अवल बाईना सासु हता सासु ने एना मा अवल बाईना मा हता एने बोव भाव के महाराज आजे घरे आयवा छे अवल बाईने किदू तारात नो तो गणिवार भगवान थाल जेमा छे ते तो गणिवार सेवानो लाव लिधो छे आजे मने लाव लेवा दे आम भक्ती नहीं आम सत्संग न करे पन आजे नो प्रेम छलकावा लाग्यो महराद पास यावी गया महराद ने विननती करी महाराज के सारू भगवन तो प्रेमी भग्तों ना प्रेमने पुरा करवा पुर्थवी पर पधारे छे पन साथे साथे स्रीजी महाराज ने कई सिखवाडवू छे महाराज ने कई टकोर करवी छे अवल बाई थाल करवाना हता एनी जग्याए एनी बा एने थाल करो महराज माटे सरस्रसोई बनावी महराजने पिरस्वा जाए छे अवल बाई बाजुमे बेठा बेठा दर्शन करे छे महराजने पिरिसे छे महराज जम्वानी सरुवात करी हजी तो स्रीजी महाराज थोडू जमे अने त्याँ एवु बने कि स्रीजी महाराज ने उल्टियो थवालागी महाराज उभा थया बार वाडो छे वाडामा एवा एटली बदी महाराजने उल्टी थाई जेतलू अन्न पेटमा गयो होशे ये बहुत धूज एके एक दानो अन्न उल्टी द्वारा बाहर निकली गयो अवल बाए महाराजने हाथ जोड्याक महाराज कईक अमाराथी अप्रात्थ यो लागे छे अमारी सेवामा कईक कचास लागे छे के अमारी सेवात तमारा सुधी नव पोची महाराज ये अवल बाए माफी मागवा लागया त्यारे स्रीजी महाराज बोल्या तारी सेवामा कचास न थी तारी बानी सेवामा कचास छे महराज सुक चास छे त्यारे स्रिजी महराजे वाद करी के तारी बा डुंगली लसन खाई छे अणि ए डुंगली लस्ण एने ऐटला वधा भवेचे ना कारण सरीर मा चोटिया चे आ अमारा माते रसोई तो एने करी अमारा माते परेम्嫁ती थार तो एने बनाएवो पन ए अंतरमा पडेली डुंगली लस्ण नि दुरगंध येना प्रेम द्वारा, आ येना थालमा, येना भावमा ये प्रगट्थ है और ए रसोय आजिया में जहमा येना प्रेम हतो एकले में जहमा प्रेम मा दुर्गंद भलेली हती येना कारणे आँ अन अमारा पेटमा टक्युने बार निकली गईू प्रेम गम्मेव सारो हसे पने माजो पवित्रता न होई तो ए प्रेमने भगवान स्विकारता न थी काचो प्रेम ए प्रियतमनी मर्जी लोपी सके छे पन पाको प्रेम ए क्यारे पन प्रियतमनी मर्जी लोपी सकतो न थी आपणा गुरुजी बहुँ सरस वात करे कि उपासना औने आगना अक्सरदाम मा जवानी बह पांखो छे उपासना पन दरढ जोईये अगना पन दरढ जोईये औने बनने एका बिजा परस परस चे उपासना जेटली द्रढ थाई, आगना एतलीज भगवाननी वधारे पड़े, गुरुजी वात करे, आगना जेटली वधारे पाले, येनी जेटली उपासना वधारे द्रढ मानवी जोईए, कोई वानी थी उपासना नी वातो करे, येके उपासना नथी, आगना जेतली वधारे पाले छे तो समझी लेवू कदाची बोले छे नथी बोलतो देखाई छे के नथी देखातु पणि नी उपास न एकली द्रड छे तोज भगवाननी आगना पले भगवानना स्वरूपनी एटली द्रड निष्ठा होई तोज भगवाननी आगना पले बाकी भगवाननी आगना न पाली सके क्यों सरस्वात आगना पाले छे एटली एनी उपासना द्रड छे अन जेतली उपासना द्रड छे एतली जे भगवाननी आगना पाली सके आपने घणिवार वातो करता है कानी उपासना द्रड छे पन आगना काची छे येनो और सिधो यो थाई किनी उपासना पन काची छे तो जे आगना काची होई आपने गुरुजी मा खुब हैत होई तो गुरुजी जे आगना करे ये आपणा थी थाय अज थाय ने इतला माटे वचनामृत्मा महाराज के महात्मय ग्नाने सहित भगवान अने संतनों जने निश्चेई छे लोयान उत्रिजु महात्म्याग नाने सहिद भगवान ने संतन जने निख्ये इछे तीना थी भगवान और शंतने अर्थे शू मल थाय बद्धुज थाय पचि महाराजे द्रस्टान तो आये पा महाराजना समय ना कया खया भग्तो के वो समर्पन कर्ई बद्धुज थाय महिमा साचो होई तो प्रेम साचो होई तो भक्ती साची होई तो पने भक्ती साची क्यारे थाई ये प्रेम साचो क्यारे थाई येनू कोई मिटर छे ने आपने काई आपनी रिते मापी न सक्किये सरीर ना टेंप्रेचर ने मापवा माटे थर्म मीटर काम लागे एम जीवन मा भाव प्रेम ने भक्ति ने मापवा माटे धर्म मीटर काम लागे धर्म जेटलो द्रड एटलो जेनो प्रेम साचो धर्म जेटलो नमालो आगनामा जेटली गाफलाई एटलो जेनो प्रेम पन गाफल खुब सरस महाराजे वात करी कि धर्मकुल ना असरीतो निरंतर असब्द पर भार मुक्यों छे निरंतर बद्धा धर्मन उपालन करे श्रीजी महाराजना पेट मा डुंगली लस्षण जे खाये छे एवी कोई व्यक्ति प्रेम थी रसोय करे तो एनो प्रेम भगवान स्विकारे भगवान तो समर्थ चे ना पाड़ी सकत के भईतारी रसोय में नहीं जमिये प्रेम साचो हतो एना प्रेम मा क्यांक भाव सत्य हतो पण इप्रेम मा दुर्गंध भलेली हती आगना लोपनी अने परिणा में भाव देखातो हतो प्रेम देखातो हतो पण ए प्रेमनी पाचल भगवाननी आगना लोपी छे एतले ए प्रेम भगवाने श्विकारे नहीं दर्शन करवा माटे मोटा मोटा देवताव आवे हाथ जोडे इने माथु नमावे इने पगे लागे कारण सो सो जनमती पती ने पत्नी साथे रहवा छता अखंड ब्रह्मचर्य ने पाड़नारा इतले महराजेम कहे छे भगवान नो भगत आविरित्य धर्मनी मोटाई ने सम जे अमेरिका मा डुंगली लशन नुँ बोव काचू छे बोव काचू सारा सार आरी बगतो जमे छे डुंगली लशन नी क्या वाद करो माफ कर जो आदेश मा तो धर्मच काचू छे तल्यूज नथी एमक्यो तोई चाले खावानू पीवानू बोव जाजू आपड़े वा विस्तार नथी करता इमां बद्धू जावी ग्यो अमेरिका मा जे पाप सास्त्रों मा लख्या छे ने पाप गणाताज नतियम क्यो तोई चाले सास्त्रों मा लखेला पाप जमके सास्त्रों मा लख्यू एक एक जम्पला पूछू जुगार एपाप छे अमेरिका मा केसी नो लीगल छे जाव प्रेम्थी रमवा सास्त्रों मा लख्या चे पाप लोको अनुभवे चे पाप छे चता पन एवा कितला पापो थाई चे पड़ा आपने महराधना आशरित चिये रोज कथावारता सांभलिये चिये और एक जावारता जीवन ने अडए कथामा आपने बेशिये चिये पड़ा जो आपनामा बेशिये तो वात एकली नक्कि काम थाई जेदी तेदी कथा जीवनमा उतर से त्यारेज आपड़ो थाक दूर थसे आ कथा ये व्यथाने टालनारी छे पन कोनी व्यथा टले आ कथा जीवनमा उतरे एनी ંત્લા માટે लાયો કથા સામળનારા ભક્તો દેશમાં કે વિદેશમાં એત્લા બધા ભક્તો લાયો કથા आपने आनन थाई, अमने आनन थाई, अमारी वातों सांभले छे, येनो खुब आनन थाई, पन कोई एम वाद करे के स्वामी तमे वाद करी एतले मैं आज छोड़ी दिदू, हवे नक्के करूछ बस आविरीते जीवन जीवू छे, तो आनन केतलो थाई, वधारे थाई ने, अ रिवर्तन जो न आवे, तो कदाच आक कथा, एना थी जेतलू फळ मलवू जोईए, एतलू न मले, एतला माटिया लायू कथा सांभलनारा भक्तो, आपने एतलू नक्की करिये, आपने महराजना भक्त छिए, केतला समर्ध भगवानना एकांतिक सत्पुरूस, एम कैसे कया ह चालतू चालतू अक्सरधाम जेवा, एवा गुरुदेव आपनने मल्या, अखंड भगवानने धारीने फरनारा, नानाम नानी महराजनी आगना, एवा तो एक बे दाखला में तमने किधा, एवा तो एक बेने हज्जारो दाखला में संतोय जुया छे, अनुभयवा छे, न एवा सतपूरुषने आपने गुरुतरी के स्विकार्या छे, तो आपनी फरज एकली छे, कि एमने गमे, एवा मोटा पूरुषने गमे एवा आपने जीवन करवू जोईए, और ए भगवानना भक्तनी फरज छे, एज साचो प्रेम छे, ए साची भक्ती छे, में कयो हतुन पेल्ले दिवसे, कि तेल नथी, और दिवामा कदात प्रकास देखाई छे, पने प्रकास लांबो नहीं चाले, कारण के अंदर तेल खुटी गयो जे, एम धर्म नथी, और प्रेम देखाई छे, भक्ती देखाई छे, पने भक्ती नुँ आयुस्चे लांबू नथी, आकास भगना पाणी विनाना छे, पाणी विनानु वादल ए वर्षे नई, और प्रुथ्विने लिली चम करे नई, एम धर्म विनानी भक्ती एक क्यारे कोईने लिलो करी सके नई, धर्म विनानी भक्ती एक क्यारे कोईनु कल्यान साधी सके नई, धर्म सहितनी नानियवी भक्ती पन अनन्त जीवोना कल्यान करे छे आ वात गुरुजीना जीवन मा थी मोटा मोटा सत्पूरुशोना जीवन मा थी आपणे सांभली चेमनी अनुभवी चे अमे तो साथे रहिये छे कितला दाखला जोहिये छे माटे भगतो क्या गाफलाई होई तो नकी करिये कि आपणे गाफलाई छोड़ी देवी छे अवे स्रीजी महाराज बो आगल सरस्वात करे चे अपणे थुड़ू आगल वत्ता जेए बाल प्रभु घंश्याम महाराज माता ने कहे छे हे माता जे धर्म कहवाए छे ते वर्ण धर्म औने आस्रम धर्म आवा बे विभागे करिने अलग अलग बतावियो छे अने तेने सुरुतियो अने स्मुरुतियो ये पन प्रमानित करियो छे ये मात धर्म जो कहे जे हुँ वर्ण आस्रम विभाग करते हुँ वर्ण नो धर्म औने आस्रम नो धर्म वर्ण एतले सुँ औने आस्रम एतले सुँ थोड़ू समझी लईए एक जीवन एटले के इंडिविज्योल परसन मनुष्यनु जीवन एना चार विभाग करया पेल्लो विभाग बीजो त्रीजो अने चो थो 100 वरस जीवनारों अंदाजित मनुष्य एना सरुवातना 25 वरसनों पेल्लो विभाग एटले ब्रह्मचर्य आसरव यटले के भय मनुष्यना जिवनना पहला विभाग मा सरुआत्मा मनुष्य सुू करू जुए ब्रह्मचर्यनु पालण करू जई ब्रह्मचर्यनु पालन करी सास्त्रनों सारों अभ्यास करी विद्ध्या म्यलेवी लिवी जई पचि बीजो आश्रम ग्रहस्त आश्रम पचि ग्रहस्त आश्रम मा प्रवेश करी धर्मस आश्रम नी मरियादा प्रमाणे जगत मा रेवुज होई क्यार पचि त्रीजो आश्रम वान प्रस्था आश्रम संसार मा गया पचि पचास वरस थाई एकका वन क्यवाई ने वनमा प्रवेश एक कावन था एकले समझे लिवक अवे वनमा जवानों समय थयो अवे घर मा छिये तोपन वनमा रेता होई एविरिते जीवन जिवू ए वान प्रस्था आश्रम जे अना सक्त थवू जगत्ती थोड़ी वृत्ती संकेलवी ए वान प्रस्था आश्रम जे अने जगत्त मा थी पृत्ती ने पाची वाली भगवान मा वृत्ती जोड़ी आशाचो वान प्रस्था आश्रम अने चोथो सन्यास आश्रम एपले के संसार मा रहवा छता जे विरिते कमल किचण मा होई पन किचण नी दुरगंध कमलने स्परसी पन नसके संसार मा सरसो रहे मन रहे मुझ पास संसार मा लो पाय नहीं ते जानों मुझ दास संसार मा अना सकत भावे करने रहवू आ संयास आश्रम छे चार आश्रम छे संतो माटे पेलो आश्रम ब्रह्मचरी आश्रम स्विकारे और यावत जीवन ब्रह्मचरी तरीके जीवन जीवे तो स्रेष्ठ मार्ग छे ब्रह्मचरी नथी राखी सकता एना माटे ग्रहस्त पण ब्रह्मचरी आश्रम मात जो जिवी सके इस्रेष्ठ मां स्रेष्ठ मार्ग छे एतले साधू माते तो स्रेष्ठ मां मार्ग छे पण एतलो स्रेष्ठ पिलुके निस साइन्स मां न जही सके तो पची क्या मां जवू? कौमर्स मा अने कौमर्स मा ये मगर न चाले तो क्या जवू पछी आठ्स मा फेकल्टियों राखियो ये लगलग एतला माटे एक जीवन ना चार विभाग करिया येनू नाम आश्रम पड़ आखो समाज येना चार विभाग करिया अमुक समाज एनो एक विभाग ये ब्राम्मन, बिजो विभाग ये सत्रिय, त्रिजो विभाग ये वेस्य, औने चोथो विभाग ये सुद्र आपना सास्त्र में ये कथा छे सो दिकराव हता, सो भायो हता, दिकरा एतले भायो ए भेगात मलीने नक्की करियो आपने यगन करिये पण विच्छार्यों कहावे य कोन कर से येटलै थोड़ा भायो कि दू कि आमें बेसीने य newsp Grand करी अमने मन्त्रों आवडेछे जो तमें य symm Peas찬 कर सो तो ये य Occनमां असुरों आवे अनिष्टतत्त्त्त आवे ये ना थी रक्षा करिव doubts जरूरी छे एतले आमें आत्मा तलवारो धनुस बान लईने रक्षा करी सु थोड़ा भायो यगण करवा बेठा मंत्र बोली ने ए यगण नि रक्षा करवा माँ तो ए बदू लाववानू काम खरीदवानू काम आमें करी सु थोड़ा भयो खरीदवा माटे निकले यगन माटे घी लाकडा जेके वस्तु नी जरूर पड़ेते एतले ये भयो खरीदवा गया चोथा भयो येनेम थेएु के तम्या बदू करशो येमा जरूर पड़से तमारी साथे मारी सेवा करवी परशे साप सुफाई करवी पडशे एतले आम्या साप सुफाई नू काम करशू एवु कहवाए रुसब देव भगवानना सो दिक्रावो एमाथीज अलग-अलग जे दिक्रावो यग्णना कुंडो पर बेठा आता मंत्रो बोलता हता एनी जे परंपराचाली बदा ब्राम्मनो थया आपना पूरु सुक्त मा पण विरात नारायन एकना सरीर माथी चारे चार ब्राम्मन क्षत्री वेश्य ने सुद्रो थया एवी कथा छे रुसब देव भगवानना यग्णना कुंडु पर बेठाला दिक्रावनी परंपराचाली ब्राम्मनो शस्त्रो आत्माले रक्षा करनारा दिक्राव हता एनी परंपराचाली जे घी तल वगेरे लावनारा हता एनी परंपराचाली वेश्यो थया जे सापसुफाय करनारा ए एनी परंपराय सुद्रो थया सास्त्रो प्रमाने भगवानना मुख माती जे प्रगड थया ब्राम्मनो भगवानना बाहु माती जे प्रगड थया एक्सत्रियो भगवानना साथल माती जे प्रगड थया ये वेश्यो अने भगवानना चर्ण माथी जे प्रगट थया विराट नारायनना ए बदा सुद्रो थया बहु सरस आ समाजना विभागो अने जिवनना विभागो आ मरियादाव बहु समझवा जेवी जे स्वामी भारतीकरिष्ण तीर्थजी महराज, येन साइन्टीफिकली आवद्धिवस्तू प्रूव करी छे कोई स्विकारे, कोई न्व स्विकारे, कोई माने, कोई न माने गुलाब ए गुलाब छे, मोगरो ए मोगरो छे भगवाने जेनु सर्जन एवु केरू छे स्त्री ये स्त्री छे पूरूष ये पूरूस छे। अत्यार हाई इक्वलिती नी चर्चा थही शके। ।‍क हिस्त्री औन पूरूस ने समान हक अधिकार मड़ो जए वात थही शके। जीवन नी मरियादा ये भगवाननी बढ़ी ये। ये जेतली सचवाई येमा समाज नूपन हीत छे औने जीवन नूपन हीत छे जेना जीवन माँ चार आश्रम बराबर अणी सुध्ध होई ये व्यक्ती आ प्रुथवीवपर क्यारे दुखी न थाई जे समाज मा आ वर्णनी मरियादा द्रढ होई ये समाज पन क्यारे दुखी न थाई ये समाज पन सुखी होई अब बउसरस महाराज आ वर्ण औने आश्रमना धर्मों विभाग साथ्यामा बतावे छे थोड़ू आपने वाची लिए एक वात महाराज एकली सरस करी बाल प्रभू माता भक्ति ने कहे छे ये माता सत पूरुसो जेटला आचरण ने प्रमान भूत करे तेटला आचरण प्रमाने वर्तवूत ये धर्म छे द्रामन क्सत्रे वेश्य ने सुद्र ये चार वर्न कहवाई छे तात्विक द्रष्टिये तपासिने जोईयेतो ब्रम्मचारी ग्रहस््थ वान प्रस्टने सन्यास ए चार आश्रम कहवाई छे आपने जिनी चर्चा करी ए चार आश्रम अने चार वर्ण महाराजे बताविया पन महाराजसु कहे छे सत्पूर्षो जेतला आचरणने प्रमान भूत करे तेतला आचरण प्रमाने वर्तवूते धर्म छे धर्मनी चर्चा करवी सेली छे पन धर्मना मर्मने समझवने ए बव अगरो छे मुन्टु भगाच धर्म बिजा माटे छेजने महत्मा गांधियेक बवस्रस विधान करेलू महत्मा गांधियें केता एक जाडना अज्जारो पांद होई एमा एक पन पांद सर्खुन होई अत्याना विग्नान प्रमाणे दरेक परणनी साइन्टिफिक रचनाओ जुदी-जुदी जी विग्नान माने छे त्यारे आखी दुनियाना कोई मानसनी फिंगरप्रिंट पन सर्खी न थी आखनी कीकी पन सर्खी न थी एवीज रिते आद दुनियामा आवेला तमाम व्यक्तिनो धर्म भगवाने कईक जुदो-जुदो राख्योचे एतला माटे स्रीजी महाराजे शिक्सापत्रिमा लख्यू धर्मो ग्नेयह सदाचारह सुरुती स्मृत्यूप पादित हु शुरुती एतले वेद स्मृती एतले वेदने अनुसरनारा सास्त्रो एमा जेनू प्रतिपादन थयू छे पेल्ली वाद एतो केटलू बदू प्रतिपादन थयू होई केटलू बदू कोई वेदो वाच्या न थी अमे संतोय पूरा न थी वाच्या तमे केम न वाच्या होई सुरूती अने स्मृती मा जेनू प्रतिपादन थयू छे पाछो केओ हो होई सदाचार हा संतोय जे आचरण मा मुख्यो होई संतोय जेनू आचरण करियू होई येवो जे आचार छे येने अमेस धर्म मानिये छे येने अमारा आश्रीतोय धर्म जानवो अने धर्म तरीके स्विकार्वो अईया पन महाराज ए जवात करे छे सत्पूर्शोये जेतला आचरणने प्रमान भूत कर्यू होई एतला आचरणनु वर्तन कर्वू एनु नाम धर्म छे अंते संतोनी आगना भगवाननी आगना ए धर्म छे निस्कूलांद स्वमी बोव स्तरस लख्यू छे सार शिद्धी मा कि धर्म धर्म बदा वात करे पन धर्मनोМर्म जान्वव बोव कठण छे દરમ તે ધરમ સુતના વચન અંતે ધરમ તો ભગવાના વચન ભગવાની આગના એજ છે भगवान प्रगट होई त्यारे आपनने आगना करे धर्म छे भगवान प्रगट नथी त्यारे महराजे शिक्सापत्री जे लखी छे ये आपना माटे धर्म छे पण शिक्सा पत्री मां बधी वात नथी आओती, घणी वात ऐवी होईचेक जे शिक्सा पत्री मां नथी होती, अरीत तो नहीं होती, अरी बगते फोलटतों नमगतने थाएँ, तियारे पुछता होईजे, कोई अरी बगत चाला जता होई गाड़ी लईने गाड़ी माँ वांदरों मरी जया थड़ाईने तो सिक्षा पत्री माँ लख्यू नोथी सुन करू लख्यू छे तो संतो ने फोन करे संतो जे प्राइस चीत आपे प्राइस्चीत प्रमाण्य अपने प्राइस्चीत करिए तो यह धर्मनु आचरन करू के वाख क्या र्यक बने येव तमने खबर छे माना बे एक आदसी नु legit रमादसी न अमू केलेंडर के आ शत्तर तार रिखे का दसी एतली बदी धमाल चाली छे अमना तो देशमाने विदेशमा एतला बदा फोन आवे एतला बदा मेसेज आवेक स्वामी कया दिवसी एका दसी त्यारे सुनी रणे करवो तो मोटा सत्पुरुष नी आगना कानके ए सिक्षापत्री मान थी बतेवो के पई सत्तरमी तारिख एका दसी कर जो एतली बदाने कन्फुजन थवानू पन एवा समय मा मोटा सत्पुरुष ने पुछिए गुरुजी ने पुछिए गुरुजी के सत्तरमी तारिख नी एका दसी आपने मान्या छे सत्तर मी तारिक नी एकादसी करीये एतली एकादसी कर्यानु पुरे-पूरू सोट का फढमले सत्पूरूसनी आगना सत्पूरूसे जने प्रमान भूत कर्योँ छे ते धर्म छे आ सुन्दर वाद स्रीजी मारतोजी आगल विस्तार्थी करसे आपने थोड़ी विस्तार्थी काले समझीशू, सांबलीशू, लायू कथा सांबलनारा बधा भक्तोने बेवात करवानी, आ सनीवारे चवुद तारिके लोयाधाम मंदिर माजे सभाँ छे, आपना मंदलना गुरुजीना खुबज कुरुपा पात्र येवा पुज्य योगी स्वमी धम्मा गया, येने बराबर एक वरस थाई छे, एटले स्वामी नी पुण्य तिथीनी मित्ये, पुण्य स्मृतिमा आ सनीवारनी सभा छे, बधा भक्तो जरूर्थी पधार जो, जे पधारी न सके, एक घरेथी बेशिने लाब लेजो, अने साथे, आवा एक महान भगवानने वाला संत, गुरुजीनो जेने अनहद राजिपो मेलेवो, एवा एक नाना संत, प्रभो मोटी कमानी करीने, जीवन टुकमा, लाम्बू जीवीने, जतारया, एवा संतने आपने याद करीशू, तमें बधा भगतो पाण खास करेबेशिने, अथ्वा मंदीर आविन लाब लेजो, अने पंदर मी तारिक रविवार एकादसी नो दिवस छे, रविवार छे, एकादसी छे, एकले आपने लोयाधा मंदीर मा बपोर पछी ठाकोर्जी त्रण वागे जागे कंच्या माराने जगाडी, त्रण वागे धून चालू करीशू, सात वागे शूधी एकले चार कलाग धून करीशू, सांजे सात वागे आरती थसे, चैर बाद धून कीर्तन ने आपने जे करिये छे, चेश्टा वगेरे अने कथा, तो बधा भगतो ने रविवार नी धून कामदं कारणं स्वामिनारायनं नेलकंठं भजे, अरिकृष्ण महराज ने जे